Hi friends, welcome to Ruby's crafty kitchen. Friends, अभी navratri चल रहे हैं और बहुत से लोगों के नौ दिन के व्रत होते हैं और इसी बीच में कोई स्पेशल डे आ जाता है तो लगता है कि क्या बनाओ, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। फलाहारी में ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जिसे हम बना के और इन स्पेशल दिनों को पार्टी की तरह बिल्कुल एंजॉय कर सकते हैं और ये चीज़ें होती भी बहुत ही हेल्दी हैं और टेस्टी भी। तो चलिए वही थाली बनाते हैं आज। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आज मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो कर दीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिया है मैंने एक कटोरी साबूदाना और इसे थोड़ी देर भून लेंगे और उसके बाद हमें इसे पाउडर बनाना है। ये चीज़ बहुत रेसिपी में काम आती है तो मैं एक साथ ही बना के रख लेती हूँ, फिर इसे इस्तेमाल करूँगी। ये देखिए, मैंने इसको हल्का सा रोस्ट कर लिया था और इसे फाइन सा पाउडर जैसा बना लेंगे। ये देखिए, अब सबसे पहले हम बनाएंगे सब्जी। तो सब्जी बनाने के लिए पैन में मैंने थोड़ा सा डाला है ऑयल, आप घी भी डाल सकते हैं, और इसमें लगाया है मैंने जीरे का तड़का। और अब इसमें हम मिला देंगे उबले हुए आलू को, मैंने छोटे-छोटे कट कर लिए हैं और इसे डाल के हल्का सा हम भून लेंगे, यानी कि हल्का सा लाल कर लेंगे। और जब आलू अच्छे से भुन जाए तब हम इसमें डाल देंगे ये कश्मीरी लाल मिर्च, इसे कलर अच्छा सा आ जाता है इसीलिए। और ये है भुने हुए जीरे का पाउडर। जीरा हम खाते ही हैं मसाले में, तो इसे हम व्रत में हम खाते हैं इसे, तो हमने भुने हुए जीरे का पाउडर डाल दिया है। और अब इसमें डाल देंगे सेंधा नमक। फ्रेंड्स, ये रेसिपी सिर्फ नवरात्रों में नहीं, किसी भी व्रत में आप इन सब चीज़ों को खा सकते हैं। और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया दो से तीन चम्मच दही, क्योंकि हम तो और कुछ इसमें ज़्यादा डालेंगे नहीं। अगर आप टमाटर खाते हो तो टमाटर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे टमाटर भी यूज़ नहीं किया है। और दही को डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद डाल देंगे इसमें से थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये सब्जी थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। और पानी डाल के थोड़ी देर इसे पकने देंगे। वैसे तो आलू उबला हुआ है, ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगता है। और सब्जी इस तरीके से गाढ़ी हो जाएगी तो फ्लेम बंद करके और धनिए की पत्ती से डेकोरेट कर देंगे और निकाल लेंगे कटोरी में। अब चलिए बनाते हैं दूसरी रेसिपी। तो फटाफट बना लेते हैं रायता। रायते के लिए मैंने खीरे को कद्दूकस कर दिया है और इसमें डाल दिया है फिटी हुई दही, सेंधा नमक, भुना हुआ जीरा और लाल मिर्च पाउडर, और इन सबको मिला के हमारी दूसरी एक फटाफट रायता तैयार हो गया। तो चलिए इसे भी फटाफट कटोरी में निकाल देती हूँ। चलिए अब एक बनाते हैं अच्छी वाली चटनी। इसके लिए मैंने भुनी हुई मूंगफली डाला है, दो तीन हरी मिर्चें, धनिया की पत्ती, थोड़ा सा जीरा और नमक डाल के और इसे पीस लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के, और फटाफट टेस्टी वाली चटनी भी बनके रेडी हो गई हमारी।
अब चलते हैं, बनाते हैं Falahari Custard. है ना यूनिक? हाँ फ्रेंड्स। अब लेकिन मैं यहाँ पे ये बताऊंगी फ्रेंड्स कि मेरा कैमरा ऑफ हो गया, अब मैं दिखा नहीं पाई। तो जब दूध उबलने लगा ना फ्रेंड, तो मैंने इसमें डाल दिया है केसर के धागे, चीनी और जो मैंने साबूदाना भून के पीस के रखा था ना फ्रेंड्स, उससे मैंने तीन बड़े चम्मच खाने वाले चम्मच से डाल के और पका दिया है। तो केसर से कलर आ गया है और साबूदाने से ये गाढ़ा हो गया है। और जब ये ठंडा हो गया है तो मैंने मनपसंद जो भी फ्रूट्स है वो आप खाते हैं वो कट करके डाल दीजिए। मुझे इतना अफसोस हो रहा है, मेरा कैमरा ऑफ हो गया, लेकिन मैं इसको आपको बता दी हूँ कि इसमें ये ये चीज़ें डली हैं। और ये हमारा फ्रूट कस्टर्ड भी फलहारी वाला रेडी हो गया है। अब चलते हैं रोटी या पराठा जो बनाना चाहें उसके लिए। तो मैंने एक कटोरी लिया है यहाँ पे कुटू का आटा जो व्रत में खाया जाता है, इसकी जगह आप सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। और ये दो बड़े साइज के आलू को उबाल के और मैंने मैश कर लिया, ग्रेट कर लिया, वो है वो डाल देंगे। और अब इसमें डालेंगे रेड मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा नमक, दही और इन सबको डाल के हम अच्छे से इसको मैश करके और इसका डो बना लेंगे। इतनी सारी रेसिपी बनानी है और ये हिलता रहता है, इसीलिए मैं इसको दिखा नहीं पाई फ्रेंड्स। और इन सबको मिला के मैंने इसको अच्छे से आटे की तरह डो बना के रेडी कर लिया है। अगर इसको आप लगे कि इसमें थोड़ा सा पानी कम है, थोड़ा सा दही कम लगे, तो दही या पानी इसकी छींटा मार के और उससे इसका आटा तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैं हाथ से इसको मैश करके इसका डो तैयार कर लेती हूँ। और ये देखिए फटाफट ये हमारा आटा तैयार हो गया है। आलू डालने से अच्छे से बाइंडिंग हो जाती है इसकी। अब चलती है फटाफट, इसे आप पूड़ी बना सकते हैं, लेकिन जब व्रत में है तो ज़्यादा हेल्दी वे में मैं इसे हल्का सा पराठे जैसा ही बनाऊंगी, पूड़ियाँ नहीं बनाऊंगी। आप चाहें तो इसे पूड़ी भी बना सकते हैं। इसे हमने बेल लिया है और इसे गरम तवे पे फटाफट घी लगा के और अच्छा सा छोटे-छोटे पराठे की तरह हम सेक के तैयार कर लेंगे। ये देखिए गोल्डन कलर का हमने सेक के रेडी कर लिया है। फ्रेंड्स, ऐसी व्रत की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बनती हैं। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सी रेसिपी देखना है, वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये हमारी तैयार सब्जी है, ये है रायता, चटनी, सलाद के लिए खीरा, फ्रूट कस्टर्ड और ये मैंने साबूदाने के खीर बनाया था और Chhach और हमारा पराठा। ये देखिए व्रत की थाली रेडी हो गई है। बताइए रेसिपी कैसी लगी, पसंद आई कि लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए ओके फ्रेंड्स, बाय।